Hello friends, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं मार्टिन स्कॉर्सेसी की तरफ से बनाई गई, वो कहते हैं ना, उनके ड्रीम प्रोजेक्ट की फिल्म, जिसका हाँ सपना उन्होंने कुछ ही साल पहले देखा था, इसके बाद जाकर के ये फिल्म बनी। लेकिन खैर, फिल्म की कई सारी डिटेल्स मेरे पास है, जिसका नाम स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा डेस्कटॉप पर के the killers of the flower moon है, जिस नाम की सेम नॉवल की ये फिल्म एडेप्टेशन है, लेकिन अपने हिसाब से कैसे, तो चलिए उन सारी की सारी डिटेल्स पर आते हैं। जिससे पहले वो कहते हैं ना, आपके दिमाग की जो छोटी मोटी कंफ्यूजन है उसे दूर करते हुए अगर मैं बताऊँ तो फिल्म को एडल्ट का सर्टिफिकेट मिला हुआ है, कुछ हार्डली किसेस और थोड़ी सी ब्रूटलिटी को दिखाते हुए, वो भी काफी डार्क पास के साथ, जिसके लिए मेरी सजेशन तो यही रहेगी कि आप इस फिल्म को उन लोगों के साथ जाकर के देखें जो सच में सिनेमा लवर्स होते हैं, क्योंकि उसी के साथ साथ आपको गिफ्ट मिलती है इस फिल्म की तीन या फिर कहूँ साढ़े तीन घंटे के रन टाइम की पूरी फिल्म, जिसे देखने के लिए आपको अच्छा खासा पेशेंस भी चाहिए। बाकी इंडिया में तो इंटरवल होता है, तो मैंने भी इंटरवल के साथ साथ इस फिल्म के अच्छे खासे लंबे पेस को काफी ज्यादा इंजॉय किया है। लेकिन फिर से कहूंगा कि कई सारी डिटेल्स है जो आपको पता होनी चाहिए, जिनमें से हाँ, इस फिल्म को हिंदी में डब कर रिलीज नहीं किया गया है, जो कि मेरी नजर में अनफॉर्चुनेट माना जाएगा, क्योंकि ऐसी कहानी अगर काफी लोगों तक पहुंचे, खास करके उन ऑडियंस तक भी जिन्हें इस तरीके का सिनेमा बहुत ही ज्यादा पसंद है, बट उन्हें हिंदी समझ आती है, इंग्लिश इस तरीके की तो नहीं। लेकिन खैर, अब फिल्म जो रिलीज हो चुकी है तो उससे हटकर अब फिल्म की कहानी की बात कर ली जाए तो अगर आपने फिल्म का ट्रेलर नहीं देखा है या फिर आपको फिल्म की कहानी के बारे में कुछ भी नहीं पता है, तो फिर मुझे लगता है कि आपको डायरेक्ट ही जाकर के इस फिल्म को देखना चाहिए। नो डाउट काफी अच्छे रिव्यू निकल कर आए हैं। बाकी जिन्हें स्टोरी का थोड़ा बहुत कॉन्टेक्स्ट चाहिए तो मैं आपको बताता हूँ कि इस फिल्म की कहानी अमेरिका की ओसेज, शायद यही जगह है, उसकी एक ऐसी डार्क हिस्ट्री बताता है जो इतिहास वो कहते हैं ना कि खून से भरा हुआ है, आई मीन खून से सना हुआ है। और अगेन अगर उसके लिए नॉवेल की बात की जाए तो नॉवेल की कहानी और उसका पूरा का पूरा विजन एफबीआई की नजर से हमें दिखाया जाता है। यानी नॉवेल में जो इन्वेस्टिगेशन का लेवल होता है वो काफी ज्यादा ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ भरा हुआ था, जिसमें मार्टिन स्कॉर्सेसी और शायद एरिक रॉथ, यही नाम है राइटर का, उन दोनों ने मिलकर के फिल्म की पूरी कहानी का एंगल ही चेंज करते हुए शायद यही सोच करके इस पूरी फिल्म को बना करके हमें दिखाया है कि अगेन वो लोग ये कहानी एफबीआई की नजर से नहीं बल्कि ओसेज के लोगों के हिसाब से दिखाना चाहते हैं कि उस टाउन में असल मायने में डर का वो जो माहौल कैसे बना था और वहां के लोग किस डर में जी रहे थे, उस हिसाब से दिखाना चाहते थे। It means के फिल्म के जो सारे के सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स थे वो हमारे सामने पहले ही रिवील कर दिए गए, कौन किलर्स है और उनकी प्लानिंग प्रिपरेशन कैसी चल रही है। उसके बाद जाकर के फिल्म के सेकेंड एक्ट में इन्वेस्टिगेशन का पार्ट शुरू होता है और फिर एंड यानी कि इसके थर्ड एक्ट में शुरू होता है ट्रायल, यानी कि कोर्ट केस की सारी की सारी जर्नी। लेकिन उन सबको जो दिखाने का तरीका था तो उस हिसाब से अब ये कहानी एक ऐसी लव स्टोरी है जिसमें पूरी की पूरी फिल्म का फोकस मॉली नाम का कैरेक्टर है, जिसे लिली ग्रैंडवेल्स ऐसे कुछ तो नाम है एक्ट्रेस का, उन्होंने प्ले किया। और अगर ये कहूँ कि काफी शिद्दत से प्ले किया है तो बात बिल्कुल भी गलत नहीं होगी। यानी वो मेरी नजर में एक ऐसी लीड एक्ट्रेस बनकर उभर कर आई है कि आप डेफिनेटली उनकी परफॉर्मेंस के दीवाने हो जाओगे। यानी कि पूरी फिल्म में वो सभी एक्टर्स से काफी ज्यादा ऊपर मानी जाएगी।
जिस कैरेक्टर वहाँ के रहने वालों को ये सारी की सारी बात पता है कि लोग उनके पीछे पैसों के लिए पड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी उन कैरेक्टर्स को जिस तरीके का हाव भाव दिया गया है, फिर से उसमें लिली ही आती है तो वो अपनी उसी परफॉर्मेंस और उस कामनेस के साथ हमारे दिल पर मेरी नजर में तो इम्पैक्ट ही होगा, वही कर कर निकल जाती है। जिसके बाद जाकर के नाम निकल कर आता है लियोनार्डो डिकैप्रियो का, जो इस फिल्म में अपनी काफी अलग एक्सेंट के साथ बिल्कुल ही अलग परफॉर्मेंस दिखाते हैं, यानी एक ऐसा डम कैरेक्टर जो बस किसी के ऑर्डर पर अपने कामों को किया जा रहा है बिना रिजल्ट की परवाह किए, जिसका पे ऑफ भी उसको एंड में मिलेगा। लेकिन खैर लियोनार्डो डिकैप्रियो ने अपनी काफी अच्छी परफॉर्मेंस देते हुए उनके अंदर के उस डम कैरेक्टर के साथ साथ जो मॉन्स्टर को भी दिखाया है, उन सभी को स्क्रीन पर देखने में काफी ज्यादा मजा आता है। और फिर बात करें रॉबर्ट डिनेरो की, तो मार्टिन स्कॉर्सेसी को ये बात बहुत ही अच्छी तरीके से पता है कि रॉबर्ट डिनेरो को किस तरीके की तामझाम के साथ में स्क्रीन पर प्रेजेंट करना चाहिए, तो वो उसी तरीके से इस पूरी फिल्म में जिस तरीके से ऑर्डर देते हैं, यानी कि उनकी जो काफी स्मार्टनेस है उसे देख करके स्क्रीन पर बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है। और हाँ, एक और इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि पहले इस फिल्म की जो कहानी हमें बिल्कुल ही नॉवल के अडेप्टेशन के साथ दिखाई जाने वाली थी, तो उस पूरी फिल्म के लीड लियोनार्डो डिकैप्रियो ही थे, जो इस पूरी फिल्म की कहानी जेसी पिलमैन का जो एफबीआई का कैरेक्टर है टॉम, शायद यही नाम है, उसके एंगल से दिखाने वाले थे। लेकिन फिर जो मैंने कहा कि मार्टिन स्कॉर्सेसी और उनके राइटर ने साथ में मिलकर के लिली के कैरेक्टर को बहुत ही ज्यादा रिस्पेक्ट दी, क्योंकि उस कैरेक्टर ने अपनी लाइफ में बहुत नहीं बल्कि काफी कुछ झेला था, इसलिए उनका ये एंगल मुझे लगता है कि कई सारी ऑडियंस को बहुत ही ज्यादा पसंद आएगा। हालांकि फिल्म में अगर क्राइम मिस्ट्री भी डाल देते, लेकिन खैर अब जो चीज नहीं हुई है वो ऑलरेडी नॉवल में अवेलेबल है, तो उसके लिए आप नॉवल पढ़ लेना अगर आपको फिल्म देखने का मूड नहीं है। लेकिन मैं फिर से रिकमेंड करूंगा कि रियल सिनेमा कितनी अच्छी प्रेजेंटेशन के साथ थिएटर में लगा करके दिखाया गया है, वो भी मार्टिन स्कॉर्सेसी के नाम से, तो देखना तो बनता ही है। जिसकी आईमैक्स स्क्रीन की बात की जाए तो वो टू में थी, बस क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी होती है, जिनमें हमें देखने मिलते हैं विजुअल्स या फिर कहो सिनेमेटोग्राफी, कलर करेक्शन, ये सारी की सारी चीजें, जिससे कि मैं यहाँ पर आकर के काफी गर्व से कह सकूं कि मार्टिन स्कॉर्सेसी ने एक रियल सिनेमा बनाया है। लेकिन हाँ, लेंथ के मामले में जितने भी अगर लोग आपको ये कहते हुए नजर आएगी कि उन्हें बिल्कुल भी बोरियत फील नहीं हुई, तो वो सभी आपसे झूठ कह रहे होंगे। जिसमें कि अगर ऑनेस्टी की बात करूँ तो फिल्म की शुरुआत ही कुछ ऐसी है जो अपने पेस पर काफी आराम आराम से बढ़ती है, यानी ये फिल्म अच्छा खासा टाइम लेते हुए पहले तो अपने वर्ल्ड को बिल्ड करती है और फिर जब पे ऑफ की बारी निकल कर आती है तो ये फिल्म काफी ज्यादा टाइट हो जाती है। लेकिन फिर भी ऐसी फिल्मों को देखने के लिए काफी अलग टाइप की ऑडियंस होती है, जिन्होंने क्रिस्टोफर नोलन की ओपनहाइमर सिर्फ और सिर्फ ट्रेंड के नाम पर जाकर के देख ली थी, लेकिन ये फिल्म उस मामले में मुझे हिसाब से बहुत नहीं बल्कि काफी ज्यादा पसंद आई है, जिसकी आई थिंक मैंने आपको सारी की सारी डिटेल्स दे दी है। और बात रही फिल्म के बजट के हिसाब से फिल्म की सारी की सारी और डिटेल्स की, तो उन सभी में भी इतना ज्यादा ध्यान दिया गया है कि ये फिल्म हमें उसी टाइम पीरियड की लगती है। इसी के साथ साथ फिल्म में नरेशन भी दिया गया है, कौन सा एक्टर है पता नहीं, बट हाँ बात रही ब्रेंडन फ्रेशर की, तो उनका फिल्म में काम उतना भी ज्यादा बड़ा नहीं है, क्योंकि एंड में उनका पार्ट बस कुछ करने के लिए आता है। साथ ही साथ मार्टिन स्कॉर्सेसी को स्क्रीन पर देख करके काफी ज्यादा अच्छा लगा, कहा नहीं बताऊंगा, फिल्म देख लेना समझ जाओगे। और फिर बात की जाए फिल्म के बीजीएम की, तो फिल्म का बीजीएम टेंस के साथ साथ कई जगहों पर साइलेंट भी है। और फिर एक धमाका, और फिर से फिल्म का बीजीएम काफी ज्यादा नॉर्मल चलता है, यानी फिल्म को हिसाब से बहुत ही ज़्यादा रियल रखा गया है। और इस तरीके के सिनेमा को देखने के लिए वो कहते हैं ना कि अंदर से जुनून निकल कर आना चाहिए कि असल में सिनेमा किसे कहा जाता है। तो मेरी नज़र में मार्टिन स्कॉर्सेसी ने वो पे ऑफ़ कर कर मुझे इस साल एक और तगड़ी फ़िल्म दी है। जिन सभी से हटकर अब सीधे बात की जाए फ़िल्म की रेटिंग्स की तो रियलिस्टिक एक्शन के लिए ये फ़िल्म पाँच में से ढाई स्टार डिजर्व करेगी। याद रहे, एक्शन काफ़ी ज़्यादा रियल है, जिसमें वो कहते हैं ना आपको ज़्यादा बम धमाके नहीं, लेकिन काफ़ी कम ही सही रियलिटी देखने के लिए मिलती है। और फिर बात की जाए कॉमेडी की तो फ़िल्म में कॉमेडी का पेस बहुत ही ज़्यादा लो है, जिस हिसाब से रेटिंग पाँच में से आधा स्टार तो डिजर्व ही करेगी। और फिर बात की जाए ड्रामा की तो फ़िल्म का पूरा पेस ही उसी पर निर्भर करता है, इसलिए ड्रामा मेरी नज़र में नॉवेल से हट करके इस अडेप्टेशन के मामले में पाँच में से पाँच स्टार तो डिजर्व ही करेगा। और फिर बात की जाए सस्पेंस की तो अनफॉर्चुनेट सस्पेंस मेरे लिए क्या आपके लिए भी नहीं है, लेकिन एंड में कुछ अच्छी चीज़ों को दिखा करके इस फ़िल्म ने सस्पेंस के मामले में अपना बैलेंस मेरी नज़र में पाँच में से दो स्टार का बनाया है। और फिर बात की जाए इसके हॉरर थ्रिल की तो हॉरर फ़िल्म में है नहीं, और जो थ्रिलर का लेवल है वो हॉरर जैसी फ़िल्मों का तो नहीं, लेकिन एक टेंशन भरा माहौल इस फ़िल्म ने ड्रामा के हिसाब से बनाने में मेरी नज़र में डेढ़ स्टार तो लिया ही है। जिसके बाद बात की जाए मास ऑडियंस की तो अनफॉर्चुनेट मास ऑडियंस इस तरीके की फ़िल्मों को बिल्कुल भी इंजॉय नहीं करती, यानी उनकी नज़र में सी प्लस की रेटिंग थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन फिर भी बायसनेस के साथ मुझे लगता है कि ठीक रहेगी। और बात की जाए क्रिटिक्स की तो क्रिटिक्स की नज़रों में ये सिनेमा इतना ज़्यादा परफेक्ट है कि वो लोग इस फ़िल्म को सीधे सीधे ए प्लस की कैटेगरी में रखेंगे, जिनसे पूरी तरीके से अपनी सहमति बनाते हुए मैं भी इस फ़िल्म को परफेक्ट स्कोर ही दूँगा, जो कि हाँ ए प्लस का है। जिसमें अगर आप नॉवेल को लेकर के थोड़े अपसेट हो तो जो बातें मैंने बताई है उस बारे में सोच लेना कि ये फ़िल्म एफबीआई के नज़र से नहीं बल्कि वहाँ के रेड इंडियंस और बाकी के जो लोग रहते हैं अपना कमान बनाने के लिए उन पर फोकस कर कर दिखाई गई है। इसी के साथ साथ फ़िल्म में कई सारी चीज़ें भी है और हाँ इंग्लिश के साथ साथ रेड इंडियंस की लैंग्वेज भी है, जिसके सबटाइटल की मदद से आप काफ़ी कुछ समझ जाते हो। और फिर क्या ये था मेरा opinion killers of the flower moon से रिलेटेड, जिस पर आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइएगा। बाकी मैं हूँ Aziz, movies talk channel like share और सब्सक्राइब भूलना मत। मिलूँगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.
You're still here. It's over. Go home.